Land Survey के पीछे सरकार की मंशा थी कि land Survey कराकर जिस जिनके नाम पे जो ज़मीन है, बाप दादा के ज़मीन से जिनका रसीद नहीं कट रहा है, एक तो सरकार को अप टू डेट रसीद मिले, जमाबंदी बन जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
इससे आप ही को फ़ायदा है। जो कई लोग कहते हैं कि हमारे गोतिया कागज़ नहीं दे रहे हैं, तो गोतिया को कागज़, गोतिया से कागज़ लेने की कोई ज़रूरत उनको नहीं रहेगी। भाई भाई के संपत्ति में या पिता के संपत्ति में हिस्सा नहीं लेती है और रेयर केस ही पाँच परसेंट दो परसेंट ऐसा आता है।
हम्म।
तो जहाँ ऐसा केस आएगा, भाई बहन अगर अड़ जाएगी तो भाई को देना पड़ेगा।
हम्म।
उनका बैंक में फिक्स डिपॉजिट या बैंक में जमा राशि है तो उनके जितने आश्रित हैं उनमें बराबर बराबर बांटा जाता है।
हम्म।
तो जो लॉ है, लॉ के खिलाफ लोग नहीं जाएंगे।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप कन्फर्म News के साथ एक बार फिर आप सभी दर्शकों के बीच हाजिर हैं। हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट आलोक सर मौजूद हैं। Bihar में land Survey का काम हो रहा है, कई तरह की बातें उठ रही हैं land Survey में कि land Survey बंद हो जाएगा, land Survey रुक जाएगा। क्या नीतीश कुमार को इससे काफ़ी जो हानि है वो होते हुआ दिख रहा है आगामी विधानसभा चुनाव में, क्योंकि इसमें कहा यह जा रहा है कि कई लोगों के ज़मीन छिन जा रही है, कागजात, खातियान ये सब व्यवस्था नहीं होने की वजह से। तो मामला क्या है, चलिए समझने की कोशिश करते हैं। सर, land Survey को लेकर के Bihar में जो चर्चा है कि वो रुक जाना चाहिए, नहीं होना चाहिए, सबसे बड़ा भ्रष्टाचार land Survey में हो रहा है, कैसे मानते हैं आप इन चीज़ों को, रुकना चाहिए, क्या होना चाहिए?
देखिए, land Survey जो हो रहा है ये एक अच्छा काम है।
जी।
अगर इसमें अधिकारी और कर्मचारी दोनों निस्वार्थ भाव से काम करे तो इससे अच्छा कोई नहीं है।
हम्म। जी।
और land Survey के पीछे सरकार की मंशा थी कि land Survey कराकर जिस जिनके नाम पे जो ज़मीन है, बाप दादा के ज़मीन से जिनका रसीद नहीं कट रहा है, एक तो सरकार को अप टू डेट रसीद मिले, दूसरा जो भूमि विवाद है उसको समाप्त किया जा सके।
हम्म। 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 जी।
लेकिन यहाँ देखने को क्या मिल रहा है कि land Survey के आड़ में जो अमीन बहाल किए गए हैं, जो कर्मचारी कर्मचारी हैं, सर्वे कर्मचारी हैं, या जो सीओ ऑफिस के दफ्तर के लोग हैं, ये लोग इसको काली कमाई का जरिया बना दिए हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अब लोग खतियान लेके जाते हैं कि हमको दाखिल खारिज कराना है, तो सर्वे कर्मी कहते हैं नहीं नहीं ये भी नहीं होगा, बहुत लोड है, और उनको पीछे टेबल के पीछे से कुछ दे दिया जाता है, तुरंत उनका काम होता है।
हम्म। हम्म।
तो land Survey को लेकर मेरा जनता से अपील होगा कि land Survey से आपको कोई हानि नहीं है, land Survey से आपको कोई दिक्कत नहीं है, आपकी कोई ज़मीन नहीं छीन जाएगी।
हम्म। हम्म। जी।
जहाँ तक आपके पूर्वजों की ज़मीन है तो उसके लिए भी सरकार की ओर से वंशावली आप खुद से बना के दे देते हैं और आप लिख देते हैं कि आपके दादा का नाम फलना है, आप आपके पिताजी का नाम ये है, आपके दादा के इतने लड़के थे, आपके पिताजी के आप, आप इतने भाई हैं, मतलब सिर्फ वंशावली अगर बना कर दे देते हैं तो वो मान्य हो जाता है और आपके नाम से वो उसका जमाबंदी बन जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो इससे आप ही को फ़ायदा है।
हम्म
जो कई लोग कहते हैं कि हमारे गोतिया कागज़ नहीं दे रहे हैं, तो गोतिया को कागज़, गोतिया से कागज़ लेने की कोई ज़रूरत उनको नहीं रहेगी, बशर्ते इसमें सरकारी कर्मचारी को भी सहयोग करना पड़ेगा।
हम्म हम्म हम्म
और जहाँ भी इसमें भ्रष्टाचार की बू आ रही है उसको मुख्यालय स्तर तक जनता को पहुंचाना है।
हम्म
और जहां जनता सजग हो जाएगी, किसी कर्मचारी की मजाल नहीं है कि पाँच रुपये घूस ले लेगा।
हम्म। अच्छा, ये कहा जा रहा है कि इसमें विवाद हो रहा है, भाई भाई में विवाद हो रहा है, जो बहनों को ज़मीन दी गई है उसके कागजात पर इसके लिए लड़ाई है, तो क्या मानते हैं?
नहीं, इसमें देखिए हिंदू लॉ कहता है, हिंदू लॉ में स्पष्ट है कि अगर किसी व्यक्ति को चार बेटा और अगर तीन बेटी है और पिता के नाम से जो संपत्ति है तो उसका हक बराबर है न, उस, उस उसके संपत्ति का सात हिस्सा लगेगा।
हम्म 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 हम्म
लेकिन अपने समाज में देखा जाता है कि जब बेटी ब्याह के दूसरे घर में चली जाती है तो जनरली वो भाई भाई के संपत्ति में या पिता के संपत्ति में अपना हिस्सा नहीं लेती है, और रेयर केस ही पाँच परसेंट दो परसेंट ऐसा आता है।
हम्म हम्म
तो जहाँ ऐसा केस आएगा, भाई बहन अगर अड़ जाएगी तो भाई को देना पड़ेगा, उसमें भाई को पीछे हटने से, क्योंकि हिंदू लॉ ये कहता है कि बहन को भी बराबर का अधिकार है।
हम्म। तब क्यों ऐसा कहा जा रहा है कि बहन भाई में लड़ाई हो जाएगा, परिवार बिखर जाएगा?
ऐसी कोई बात नहीं है, बहनें भी होशियार हैं और मैक्सिमम हम हमको तो लगता है कि आप अपने गांव समाज में देखिएगा कि बहनें भाई के संपत्ति में हिस्सेदार नहीं बन रही है।
हम्म हम्म हम्म
और जहाँ तक वंशावली वंशावली में तो दिखाना पड़ेगा ना कि सपोज that एक मुकेश कुमार सिंह ही मानिए, मुकेश कुमार सिंह को पांच बच्चे हैं, तो स्वाभाविक है कि उनको वंशावली में दिखाना होगा कि मेरे पांच बच्चे हैं।
हम्म हम्म हम्म
अब पांचों को जो संपत्ति मुकेश कुमार सिंह या इनकी पत्नी के नाम से होगा तो पांचों बच्चे में बराबर बंटेगा।
हम्म हम्म, ये हिंदू लॉ के अनुसार है।
हिंदू लॉ आप जिसे देखते होंगे कि कोई व्यक्ति अगर मर जाते हैं, उनका बैंक में फिक्स डिपॉजिट या बैंक में जमा राशि है तो उनके जितने आश्रित हैं उनमें बराबर बराबर बांटा जाता है।
हम्म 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 हम्म
तो जो लॉ है, लॉ के खिलाफ लोग नहीं जाएंगे।
हम्म, तो क्या ये बंद होन, होने की जो चर्चा है, चूँकि आंध्र प्रदेश में जो जगन मोहन रेड्डी जिस समय थे Land Survey ही कराए तो उनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान इससे देखना पड़ा, तो Bihar में भी कुछ ऐसी स्थिति चल रही है क्या?
नहीं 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 नहीं, मेरा मानना है कि Land Survey बंद नहीं बंद नहीं होना चाहिए।
हम्म।
ये भूमि विवाद के निपटारे का जरिया है।
हाँ, ये क्या इसे माना जाए कि जो कागजात हैं, जो वर्षों वर्षों से कागजात सड़ रहे हैं, उसको ऑनलाइन करने की भी एक प्रक्रिया है?
हाँ, ये ऑनलाइन जैसे अगर आपके दादाजी के नाम से कोई ज़मीन है या परदादा के नाम से ज़मीन है और पोता आज तक रसीद नहीं कटा पाया है तो पोता के नाम से ज़मीन हो जाएगा।
हम्म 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 हम्म
जैसे दादाजी के अगर पांच पुत्र हैं और उनके पास बीस बीघा संपत्ति है तो चार बीघा आपके पिताजी को होगा, आप अगर दो भाई हैं तो आपका दो बीघा हिस्सा होगा।
हम्म हम्म
तो इस ढंग से ये व्यवस्था की गई है और इसमें देखिए व्यवस्था सुलभ है, बशर्ते सरकारी कर्मचारी सहयोग करें, जो जमाबंदी के कर्मचारी हैं वो सहयोग करें, सीओ स्तर के कर्मचारी जो हैं वो सहयोग करें, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है और इसमें कहीं कोई विवाद का गुंजाइश नहीं है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म, चलिए देखिए, तो ज़मीन सर्वे को लेकर के हम बातचीत कर रहे थे कि क्या ज़मीन सर्वे से फ़ायदे हैं, उसके अलावा क्या कुछ आने वाले वक्त में जो भी वंशावली वंश हैं उनको क्या फ़ायदा होगा। इस खबर के लिए इतना ही, लेकिन जुड़े रहिए Bharat Live पर, आपको खबरें लगातार मिलेंगी। आलोक सर का भी बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।